Morning third class. Today we will start your next exercise, uh, next unit 11, page number 104 में दी गई है बच्चे यूनिट 11 मेज़रमेंट ऑफ वेट। देखिए बेटा, वेट का मेज़रमेंट के बारे में आपको इस यूनिट में बताया जाएगा किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस। देखिए बेटा, सबसे पहले आप इसका कॉन्सेप्ट समझिए। Weight is measured in terms of kilogram and gram, right? Kilogram is the standard unit of measuring weight. We use the symbol kg for kilogram and G for gram. 1 kg is equal to 1000 gram. So kilogram is the largest unit and gram is the smallest unit, smaller unit. देखिए बच्चे, जो आप लोग वेट मीन्स होता है किसी का वज़न या किसी का वेट, जिसे हम कहते हैं ना कि आपका कितना वेट है, इस चीज़ का कितना वेट है, उसका वज़न, वो हम किस में नापते हैं, किलोग्राम और ग्राम में। किलोग्राम जो होती है वेट की यूनिट होती है, मतलब वेट हम किलोग्राम में नापते हैं। जैसे आप कहते हैं ना कितना केजी आपका वेट है, मतलब आपका टेन केजी है, ट्वेल्व केजी है, राइट, तो आपका किलोग्राम। तो किलोग्राम के लिए हम केजी सिंबल को यूज़ करते हैं, ग्राम को, ग्राम के लिए जी को यूज़ करते हैं, ठीक है। वन केजी में आपके होते हैं thousand gram, means thousand gram मिलके आपका वन केजी बनाता है। तो किलोग्राम जो हो गई आपकी लार्जेस्ट यूनिट है और ग्राम जो है स्मॉलर यूनिट है। छोटी छोटी चीज़ों को नापने के लिए हम लोग किसको यूज़ करते हैं, ग्राम को यूज़ करते हैं। जैसे कि पल्सेज है, स्पाइसेस है और छोटी सी चीज़ें हैं, जैसे कुछ भी छोटी, जैसे आपके मसाले हैं, आपकी दालें हैं, उनको हम ग्राम में यूज़ करते हैं। और जो बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं जैसे कि ग्रेन्स है और अदर एसेंशियल कम्युनिटी कम्युनिटीज़, जैसे कि आप लोग बहुत बड़े बड़े गेहूँ कहते हैं, वीट है, राइस है, वो हम केजी में मेज़र करते हैं, ठीक है। ये आपको कुछ मेज़र करने के क्या दिए गए हैं, स्केल दिए गए हैं। बच्चे आजकल वैसे इनका यूज़ नहीं होता, आजकल तो लोगों ने सबने कौन सी मशीन यूज़ कर ली है। जब आप शॉपकीपर के पास जाते हैं, वेजिटेबल सेलर के पास जाते हैं, फ्रूट सेलर के पास जाते हैं, तो वो लोग डिजिटल मशीन का यूज़ करने लग गए हैं। जब मशीन नहीं थी तब इन वेट्स का यूज़ किया जाता था, ठीक है। केजी से ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। ग्राम से केजी में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। अब देखिए, कन्वर्जन मतलब बदलना। अगर आपको कोई अमाउंट केजी में दिया गया है, आप ग्राम में कैसे बदलेंगे। वन केजी में मैंने क्या बताया आपको, थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो टू केजी में क्या हो जाएंगे, टू थाउजेंड ग्राम। क्यों? क्योंकि हम थाउजेंड को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। To convert kilogram into gram, put three zeros after the number of kilogram. अगर आपने किलोग्राम को ग्राम में बदलना है तो आप क्या करो, आ, किलोग्राम के बाद आप उसमें तीन ज़ीरो पुट कर दीजिए, ठीक है। जैसे कि अपन सपोज आपका है थ्री के जी, तो अगर आपको ग्राम में बदलना है तो हो जाएगा थ्री थाउजेंड के जी, ठीक है। देखिए बेटा कैसे, सपोज़ आपको फोर के जी दिया गया है, फोर के जी को अगर आपने ग्राम में बदलना है तो फोर को मल्टीप्लाई कर दीजिए थाउजेंड से और यहाँ पर लिख दीजिए फोर थाउजेंड ग्राम। आ गई बात समझ में बच्चे? अब जैसे सिक्स के जी है तो सेम वैसे ही होगा, सिक्स को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपका हो गया सिक्स थाउजेंड ग्राम। ठीक है, ये आपकी लो हाईएस्ट यूनिट है और ये लोएस्ट है। हाईएस्ट से लोअर में बदलने के लिए वी मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड। ठीक है, अच्छा अब अगर आपको इस तरह के क्वेश्चन दिया गया हो, देखिए सपोज फोर के जी nine fifty two nine twenty five लगा लीजिए, कुछ भी हम एग्जाम्पल ले रहे हैं ग्राम। अगर अब आपने to convert kilogram into gram तो आप ज़ीरो पुट करते हैं। अगर किलोग्राम एंड ग्राम को ग्राम में करना है तब किस तरीके से करेंगे बच्चे? आप क्या करेंगे, सबसे पहले जैसे ये केजी का है इसको हम ग्राम में बदल लेते हैं, फोर्स को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक है, यहाँ लिख ये ग्राम में चेंज हो गया, प्लस नाइन ट्वेंटी फाइव आपको ऑलरेडी ग्राम में दिया गया है तो ये आप क्या हो गया four thousand plus nine twenty five, तो कितना हो गया four thousand nine twenty five gram. ठीक है, ये आपका केजी से ग्राम में, केजी और ग्राम में दिया हो तो आप ग्राम में चेंज करेंगे इस तरीके से, अगर आपको ऐसे क्वेश्चन दिए गए। ठीक है, अच्छा अगर आपको ये दिया गया है सपोज इस तरह के question three four five six gram, अगर आपने इसको ग्राम से किसमें बदलना है, अगर आपने सपोज आपको हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं थ्री फोर फाइव सिक्स, यही वाला एग्जांपल ले लीजिए, थ्री फोर फाइव सिक्स ग्राम। अब इसको सपोज आपने बच्चे किसमें बदलना है, किलोग्राम और ग्राम में, तो क्या करेंगे, पहले इसको सेपरेट करके थ्री थाउजेंड करेंगे आप, three thousand plus four fifty six, ये अलग-अलग हमने लिख लिया, यहाँ पर ग्राम लिखिए और यहाँ पर भी ग्राम। अब थ्री थाउजेंड ग्राम का मतलब कितना हो गया, थ्री के जी, है ना, अभी मैंने बताया ना थ्री के जी में थ्री थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो हम यहाँ थ्री के जी लिख सकते हैं, प्लस फोर फिफ्टी सिक्स ग्राम। अब इन दोनों को हम एक साथ लिख लेंगे, थ्री के जी और फोर फिफ्टी सिक्स ग्राम। आई बात समझ में? ये इस तरीके से आपने इसको चेंज कर दिया। अब आपकी बुक का देखिए, सपोज एक दिया है one thousand fifty seven gram, तो one thousand plus fifty seven अलग अलग लिखेंगे, थाउजेंड प्लस फिफ्टी सेवन तो ये हो गया वन के जी फिफ्टी सेवन थाउजेंड, यहाँ पर fifty seven gram, sorry one thousand gram का मतलब हुआ वन के जी। ठीक है, तो हमने यहाँ वन के जी लिखा और फिफ्टी सेवन ग्राम लिखा। अब <clears throat> यही केजी को ग्राम में बदलने के लिए क्या करेंगे, हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, और अगर ग्राम से केजी में करना है तो हम उसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। देखिए बच्चे, सपोज़ अगर आपको कोई ग्राम में दिया गया हो, सपोज़ हम यहाँ पर एक एग्जांपल ले रहे हैं सेवन थाउजेंड ग्राम, ठीक है? इसको अगर आपने बदलना है किसमें? केजी में, तो आप क्या लिखेंगे? वन ग्राम में होते हैं आपके वन अपॉन थाउजेंड के जी। मैंने बताया था ना, इसको आप डिवाइड कर देते हैं जब आपने लोएस्ट से हायर में करना है। ग्राम आपकी स्मॉलर यूनिट है और केजी बड़ी है, तो वन ग्राम में वन अपॉन थाउजेंड है तो सेवन थाउजेंड ग्राम में कितना हो जाएगा? सेवन थाउजेंड ग्राम को आप लोग किसमें कर देंगे? सेवन थाउजेंड को डिवाइड कर देंगे किससे? थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। यहाँ पर केजी लिखा, तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा सेवन के जी, ठीक है। तो सेवन थाउजेंड ग्राम का मतलब हो गया सेवन के जी, ठीक है बच्चे। अब देखिए, आइए अब हम इसके बेस में इलेवन पॉइंट वन करते हैं। Fill in the blanks. First आपका है जैसे एट के जी, एट के जी मैंने भी बताया एट थाउजेंड के जी हो जाएगा, क्योंकि वन के जी में थाउजेंड होता है तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे। टेन के जी में टेन थाउजेंड हो गया, ट्वेंटी थ्री में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड हो गया। सिंपली आपने तीन ज़ीरो पुट कर देनी है और यहाँ पर ग्राम लिख देना है। और अगर टू के जी ट्वेंटी ग्राम है, ये क्वेश्चन मैं भी आपको समझा चुकी हूँ। देखिए ये वाला जो भी आपको मैंने एग्जांपल समझाया, फोर को थाउजेंड से किया प्लस इसमें करा, तो इसी तरीके से हमने किया। फिफ्टीन को थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, fifteen thousand plus three hundred, तो ये आपका आ गया fifteen thousand three hundred gram. Sixteen thousand gram को के जी में बदलेंगे तो सिक्सटीन के जी। Seven six three four two gram को बदला हमने के जी और ग्राम में, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड लिखेंगे प्लस थ्री फोर्टी टू, तो ये हो गया आपका सेवेंटी सिक्स सिक्स के जी और three forty two gram. Sixty seven thousand zero zero one है तो सिक्सटी सेवन के के जी ज़ीरो ज़ीरो वन ग्राम, ठीक है। इस तरीके से बेटा सारे क्वेश्चन किए जाएंगे। नाइन थाउजेंड ग्राम का मतलब हो गया नाइन के जी, इलेवन थाउजेंड ग्राम का मतलब हो गया इलेवन के जी, थर्टी फोर थाउजेंड ग्राम का मतलब हो गया थर्टी फाइव के जी, नाइन के जी थ्री सिक्सटी ग्राम को हमने ग्राम में बदलने के लिए पहले नाइन को ग्राम में बदलेंगे, नाइन थाउजेंड हो गया, नाइन थाउजेंड में सिक्स थ्री सिक्सटी को ऐड कर लेंगे। देखिए एक एग्जांपल मैं समझा देती हूँ। सपोज़ आपका एक क्वेश्चन है नाइन के जी और थ्री सिक्सटी ग्राम, तो नाइन को आप पहले थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर किस में प्लस करेंगे, थ्री सिक्सटी में। जब आप इसे करेंगे तो आएगा nine three six zero gram. आई बात समझ में? तो इस तरीके से आपका question number twelve. Question number three भी सेम वैसी है, twenty five thousand five gram, eight thousand eight thousand six में होगा एट के जी six gram, nine thousand के के जी फाइव ट्वेंटी ग्राम, फिफ्टीन का आंसर, ठीक है। In this way your exercise eleven point one is complete बेटा। इसको आप अच्छे से कर लीजिएगा, इसको आप अपनी बुक में ही फिल करिएगा।